स्री लंका कई दश्कों में अपने सबसे खराब आर्थिक संकट से जूज रहा है देश में भोजन लसोई गेस और अन्य आवशक वस्तों की भारी कमी हो गई है और इधन की कीमते पहुस से बहार हो गई है पेटरपम के बहार पुलिस बल को तेनात किया गया है इसके साथ पेपर की कमी के कारण इसकुली बच्चों की परिक्षाएं कैंसिल कर दे गई है तो आईए उन कारणों पर नदे डालते हैं जिसके कारण स्री लंका में यह तभाई आई है विदेशी मुद्रा की कमी का मतलब है कि देश के पास आवश्यक वस्तूओं को खरिदने के लिए पैसे नहीं है श्री लंका अपने आयात पर बहुत अधिक निरभर है और आवश्यक वस्तूओं के अलावा वह पेट्रोलियम, भोजन, कागज, चीनी, दाल, दवाएं और परिवहन उपकर्ण भी आयात करता है पेट्रोलियम जनरल इंपलाईज यूनियन के अध्धक्ष अशोक रानवाला के अनुसार श्रिलंका में स्थिती इतनी गंभीर है कि सरकार को अपनी एक मात्र इंधन रिफाइनेरी में परिचालन स्थगित करना पड़ा क्योंकि यह कच्चे तेल के भंडार से बाहर हो गया था आज श्रिलंका जिस आर्थिक उथल पुथल का सामना कर रहा है वह विदेशी मुद्रा की कमी के कारण है पिछले हपते राष्ट के नाम अपने संबोधन में पुरधान मंत्री महिंदा राजपच्छे ने श्वीकार किया था कि देश को 10 अरब डालर का व्यापार घाटा होगा 2019 में कोलंबो में हुए सीरियल बम धमाकों के बाद टूरिजम इंडस्ट्री बेहत नीचे जा रही थी लेकिन कोवेड-19 की इस सिती ने स्रिलंका की रिड की हड़ी ही तोड़ दी वीडियो को लाइक करें शेर करें में रदभासी से जूनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भोलें